Hello everyone, welcome back to my channel Kirti the Indo Canadian explorer. सबका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं Canada में inflation रेट की। अभी फ़िलहाल जो Canada में inflation है वो लगभग पाँच परसेंट है। inflation हो गई महंगाई दर। अब महंगाई दर जिनको नहीं पता कि किस तरह से कैलकुलेट होती है, आपको मैं एक छोटी सी एग्जांपल दे के समझाने की कोशिश करना चाहूँगा। मान लीजिए ये टोकरी है छोटी सी ना, इसके अंदर पांच आइटम्स हैं और पांच आइटम्स की कीमत आज है सौ रुपये। मान लो पहली अक्टूबर को सौ रुपये है, तो जो इसकी कीमत पांच आइटमों की मान लीजिए पहली नवंबर को होगी, फ़र्ज़ करो वो एक सौ पाँच रुपये हो गई, तो पाँच परसेंट की इंक्रीज हो गई, वो inflation कैलकुलेट हो गई उसकी कि जो आगे नवंबर आ रहा है उसमें inflation फाइव परसेंट हाई है। ओके, इसी तरह से जब उसका कंपैरिजन करते हैं तो वो कहते हैं कि हमारी इस टाइम inflation रेट इतनी है। अब Canada में क्या है कि जो चीज़ पहले सौ की थी वो आजकल एक सौ पाँच की मिल रही है, सिर्फ एक महीने के फ़र्क पे। तो ये काफ़ी महंगी होती जा रही हैं चीज़ें और हर एक के लिए ये काफ़ी मुश्किल हो रहा है जीने के लिए, चाहे वो अमीर हैं, चाहे वो मिडिल क्लास हैं, चाहे वो गरीब लोग हैं। इसका असर सिर्फ टोकरी के सामान पे नहीं पड़ता है, इसका असर जो है सेवाओं पे भी पड़ता है, जो सर्विसेज होती हैं। कि मान लो आज आप कहीं कोई सर्विस लेते हो तो उसकी भी आपको चीज़ें ज़्यादा मिलती हैं, जैसे कि मान लो मॉर्गेज पेमेंट्स हो गई बैंकों की, या आप कोई कमरा किराए पे लेते हो तो उसका भी फिर छः महीने नहीं तो साल बाद उसका किराया बढ़ जाता है। तो वो भी चीज़ें inflation की वजह से अफेक्ट होती हैं। आज हम उसके बारे में बात करेंगे। अब महंगाई दर की बात करने लगा हूँ तो आपको कुछ एग्जाम्पल्स देना चाहूँगा कि जो मेरे अपने लाइफ के मैंने एक्सपीरियंसेस लिए हैं, चाहे मैं किराए पे रहा या कोई चीज़ खरीदी, उसके बारे में बताना चाहता हूँ। जैसे आपको एग्जांपल दूं, मैं 2012 में जब मैं किराए पे रहता था तो किराया मेरा था लगभग सेवन हंड्रेड डॉलर्स एक मंथ का, जिसमें मैं, मेरी वाइफ और मेरे बच्चे रहते थे। और अगर आज आप सेम उस कमरे का और उस सेम अपार्टमेंट का किराया लगाते हो तो वो लगभग लगभग वहाँ पे पंद्रह सौ या सोलह सौ डॉलर है एक महीने का। और जब मैं दो कमरों के अपार्टमेंट में रहता था तो मेरा किराया था लगभग साढ़े नौ सौ डॉलर। और आज अगर आप उसका किराया ढूंढो टोरंटो के पास के जो शहर हैं वहाँ पर ट्वेंटी थ्री हंड्रेड यानी तेईस सौ डॉलर महीने से लेके छब्बीस सौ डॉलर महीना, डिपेंडिंग कि वो अपार्टमेंट किस कंडीशन का है, आ, कितना इजीली एक्सेसिबल है कार से या बस से, ये आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि आजकल महंगाई की वजह से कितना बुरा हाल है। जब आदमी ने कमाना लगभग 2200 डॉलर है महीना और किराया अगर उसका 2300 डॉलर है तो अकेला आदमी तो कैसे सरवाइव करेगा। अब ये हुई किराए की बात। अब हम बात करते हैं जो आजकल मॉर्गेज है। मॉर्गेज, जब आप मॉर्गेज देखो तो जो पहले चार लाख का घर होता था उसकी लगभग लगभग जो मॉर्गेज बनती थी वो कोई 1600 डॉलर से लेके 2000 डॉलर के बीच में बनती थी मॉर्गेज, जो कि आपको क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट बैंक देता है उसके ऊपर डिपेंड करता था। और उसके अलावा आपके बिजली के बिल, पानी के बिल अलग होते हैं, उसके टैक्सेस अलग होते हैं। लेकिन आज की डेट में अगर आप चार लाख का पहली बात तो घर ही नहीं मिलेगा, वो तो ख्वाब लेना ही छोड़ दो। और दूसरा उसके बाद अगर आपको आजकल छः लाख या सात लाख डॉलर का घर मिल भी जाए तो आप अंदाज़ा लगा लो कि अगर आठ लाख का घर है तो आप पहले अगर चार लाख पे सोलह सौ देते थे तो आठ लाख के घर पे पहले बत्तीस सौ देते थे, वो आजकल कम से कम नहीं तो सात सवा सात हज़ार डॉलर महीना जाता है। तो कितनी महंगाई है कि आदमी कैसे अफोर्ड करेगा। ये आजकल canada के असली हालात हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो जब लोग कहते हैं कि स्टूडेंट जी चार या पांच लोग कमरे का किराया देते हैं या दो कमरों में रहते हैं, तो उसमें पता लगता है कि भी इतनी महंगाई है और चार लोग अगर रहेंगे तभी तो बेचारे शेयर कर पाएंगे वो, इसीलिए तो स्टूडेंट्स रहते हैं। तो इसलिए मतलब ना, जब आप कभी प्लान करते हो अपनी सिटी किस जगह जा रहे हो, उसके किराए कितने हैं, या अगर आप यहाँ मूव कर रहे हो तो आपको कितना पैसा चाहिए, उस हिसाब से ज़रूर अपनी रिसर्च कीजिए, क्योंकि inflation यहाँ पे canada में इस टाइम बहुत ज़्यादा है। और सिर्फ बाहर से आने वाले नहीं, कैनेडियंस बेचारे जो यहाँ पे जन्मजात कैनेडियंस हैं या जो मेरे जैसे यहाँ पे आने के बाद में कैनेडियंस बने हैं, वो भी स्ट्रगल कर रहे हैं क्योंकि महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है। दूसरा आपको एग्जांपल देता हूँ, क्योंकि मैंने ग्रोसरी का वीडियो बनाया था सितंबर एंड में, जिसमें मैंने कुछ ब्रेड, अंडे, मक्खन, दूध वगैरह खरीद के आपको बिल दिखाया था। मेरा लगभग सीधा सीधा नाइन्टी डॉलर समथिंग का बिल बन गया था। ये चीज़ें जब मैं 2016 या 2017 में ख़रीदा करता था, इतनी सारी चीज़ों का सिर्फ हार्डली 65 डॉलर्स या 60 डॉलर्स के आसपास बिल बनता था। तो आप ये देखो, कमाई इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ी है और महंगाई की वजह से कीमतों में कितना ज़्यादा इजाफा हो गया है। एक और मज़ेदार एग्जांपल देना चाहूँगा जो हम लोग बड़ा कॉमन यूज़ करते हैं, वो है पेट्रोल। यहाँ पे गैस कहते हैं canada में। अगर आप पेट्रोल कहोगे तो कई बार लोगों को समझ नहीं आता है, तो वो यहाँ पे गैस ही बोलते हैं कि आप गैस स्टेशन जा रहे हो क्या, या गैस भरवानी है, इसको पेट्रोल को ही कहते हैं। और गैस का अगर मैं कंपैरिजन करूं तो 2018 में गैस जो थी वो लगभग 85 से 88 सेंट्स पर लीटर होती थी, यानी पेट्रोल का जो रेट था वो 85 सेंट्स या 88 सेंट्स के बीच में होता था एक लीटर का। और आज की डेट में एक डॉलर बयालीस सेंट या one dollar forty two cents पर लीटर आपको पेट्रोल मिलता है। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि ये चार सालों में उतनी आपकी कमाई नहीं बढ़ती जिस हिसाब से आपका पेट्रोल बढ़ जाता है। क्योंकि मैं बात कर रहा हूँ 2016, 2016 या 2017 की, तब एक जो आटे का बैग है वो लगभग लगभग आठ नौ डॉलर का आता था। और आज की डेट में आटा जो है, मतलब वाकई मेरे को हैरानी होती है, थोड़ा दुख भी होता है कि भाई इतनी महंगाई है, लगभग 19 से 20 डॉलर का बैग आता है आटे का। और मेरी कोशिश होगी कि अगर मेरे को कोई पुराने फ्लायर्स मिल जाएं, चाहे पेपर पे या ऑनलाइन, तो मैं आपको ज़रूर इस वीडियो के थ्रू दिखाना चाहूँगा कि कितनी महंगाई है इस टाइम। जो भी यहाँ पे आता है सपने लेके आता है, जो भी यहाँ पे आता है अपनी काबिलियत लेके आता है, लेकिन आज की डेट में canada में महंगाई बहुत ज़्यादा है। अगर आप यहाँ आ रहे हो तो आपकी हिम्मत जो है ना एक चट्टान जैसी होनी चाहिए कि भाई अगर मैं वहाँ जा रहा हूँ या जा रही हूँ तो मान के चलो कि आपको काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी, महंगाई झेलनी पड़ेगी, फिर भी आप तरक्की ज़रूर करोगे। अब महंगाई की बात कर रहा हूँ, inflation की बात कर रहा हूँ, तो इसका सीधा असर स्टूडेंट्स के ऊपर भी पड़ता है। स्टूडेंट्स के ऊपर कैसे पड़ता है? क्योंकि जो कॉलेज की फीस होती है, ट्यूशन फीस कह लो, वो भी हर सेमेस्टर के हिसाब से या हर साल के हिसाब से बढ़ती जाती है। तो मान लो किसी ने दो साल पहले वो सेम पढ़ाई की थी, हो सकता है उन्होंने सोलह हजार डॉलर भरे हों और आपको हो सकता है बीस हजार डॉलर भरने पड़े एक साल के। तो ये भी inflation का ही असर है। और जो लोग यहाँ पहले रहते थे, मान लो पुराने घरों में रहते थे, कभी कोई छत चेंज करा रहा है, कभी कोई फर्श की टाइलें चेंज करा रहा है, कभी कुछ करा रहा है, तो जो काम पहले पाँच हजार में हो जाता था डॉलर में, वो आज की रेट में आप मान के चलिए कम से कम आपको आठ नौ हजार डॉलर देने पड़ेंगे, क्योंकि लेबर भी उस हिसाब से बढ़ गई है और कीमतें भी उस हिसाब से बढ़ गई हैं, महीने दर महीने चीज़ बढ़ती जा रही है। सो इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखना चाहिए inflation में कि आपकी इनकम भी साथ साथ बढ़े। और कई लोग तो यहाँ इस चक्कर में दो दो जॉब्स भी करते हैं कि उनका एक जॉब से गुजारा नहीं चल रहा है, तो वो एक जॉब फुल टाइम करते हैं जो फोर्टी आवर्स या फिफ्टी आवर्स पर वीक, और उसके बाद में फैमिली को सपोर्ट करने के लिए वो ट्वेंटी आवर्स उनको कहीं और काम मिल जाता तो वो भी करते हैं। canada जैसी जगह में अगर रह रहे हो तो कार बड़ी ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पे बसेस का और ट्रांसपोर्टेशन का हाल कोई बहुत अच्छा नहीं होता है बर्फ़ की वजह से और जो वेदर में चेंजेस आते रहते हैं उसकी वजह से। तो पहले आपको मैं बताता हूँ, जब कार होती है उसको पहले गिनते थे कि भाई ये तो जब मर्जी ले लो, क्योंकि ज़ीरो परसेंट से लेके लगभग दो परसेंट के इंटरेस्ट रेट पे मिल जाती थी।
और आज की डेट में जो लोग कारें खरीद रहे हैं, लगभग सात परसेंट से लेके नौ दस परसेंट तक उनको कार का इंटरेस्ट रेट पे नई कार मिलती है। सेकेंड हैंड भी लेनी हो तो भाई मेरे लगभग इतना ही सात से नौ परसेंट ब्याज पे कार मिलती है। इस चीज़ को ज़रूर कंसिडर करके आइए canada में कि अगर आपने फाइनेंस करनी है तो आपको ये रेट अगर मिलेगा तो हैरान परेशान मत होना, क्योंकि महंगाई वाकई बहुत ज़्यादा है इस टाइम। आज मैंने महंगाई की बात की है, इससे डर मत जाना, क्योंकि ज़िंदगी में मुसीबतें भी आती हैं। हर आदमी क्या कहते हैं, जब भी काम करता है, एडल्ट होता है, तो उसको ये सारी मुसीबतें फेस करनी पड़ती हैं। हमारे पेरेंट्स ने भी की हैं उस टाइम, जो उनके ज़माने में महंगाई थी उन्होंने भी देखी है। कभी हमने किस्से कहानियाँ सुने होते हैं, कभी वॉर का असर पड़ता है, कभी government की पॉलिसीज़ का असर पड़ता है, कभी ये कंट्रोल में आ जाती हैं, कभी कोई चीज़ें नहीं आ पाती हैं। पर इस चीज़ से दुखी होने की ज़रूरत नहीं भाई, इसी को तो ज़िंदगी कहते हैं। सो इसी नोट पे कहूँगा कि खुश रहो, आबाद रहो, और फिर मिलेंगे किसी व्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय।